Hello friends, today we are going for the further lines of the chapter The Last Lesson. Whenever I looked up from my writing, I saw M. Hamel sitting motionless in his chair and gazing first at one thing, then at another. जब कभी when ever मतलब जब कभी I looked up from my writing जब मैं अपने लिखने से जब मुझे थोड़ा फुर्सत मिलती थी या जब मैं अपने लिख लिख रहा था जो, उसके बाद जब भी मैं क्या करता था, ऊपर देखता था तो क्या I saw मैंने देखा कि जो एम हैमल हैं सिटिंग मोशनलेस वो बिना हिले डुले चुपचाप बैठे हैं इन द चेयर अपनी कुर्सी में and gazing the first at one thing gazing का मतलब निहार रहे हैं, घूर रहे हैं, देख रहे हैं एक टक हो करके, पहले एक चीज़ को one thing and then another और फिर क्या कर रहे हैं, दूसरी चीज़ को। तो जब कभी मैं क्या करता था, अपनी राइटिंग से थोड़ा सा ऊपर उठ के देखता था तो मुझे दिखता था कि जो एम हेमल हैं वो अपनी कुर्सी पर चुपचाप बैठे हुए हैं और कभी एक चीज़ को निहार रहे हैं, कभी दूसरी चीज़ को निहार रहे हैं। As if he wanted to fix in his mind just how everything looked in the that little school room. As if जैसे कि वो क्या करना वांटेड वो चाहते हो कि to fix in his mind अपने दिमाग में बैठाना चाहते हो जस्ट हाउ एवरीथिंग लुक्ड कि प्रत्येक चीज़ कैसी दिखती है in that little school room उस छोटे से कमरे में जो कि स्कूल का कमरा है। तो वो इस तरह से उस कमरे में प्रत्येक चीज़ को देख रहे थे जैसे वो उस कमरे की प्रत्येक चीज़ को अपने दिमाग में बैठाना चाह रहा हूँ हमेशा के लिए, मतलब वो उस कमरे की यादों को संजो कर ले जाना चाहते हूँ वहाँ से। Fancy for forty years he had been there in the same place. Fancy का मतलब यहाँ पे सेंस है सुखद, जो उनकी जो मीठी यादें हैं, अच्छी यादें हैं, प्लेजेंट मेमोरीज हैं, फॉर कितने सालों की, फोर्टी ईयर्स की, चालीस सालों की, he had been there in the same place, जो कि एक ही जगह पर उनको मिली हैं वो यादें, क्योंकि वो जो क्लासरूम है वो वहाँ पर आते थे और पढ़ाते थे। तो चालीस साल उन्होंने इसी तरह से गुजारे, उस कमरे में आकर के बच्चों को पढ़ाया। तो उस कमरे में उनकी चालीस साल की जो मेमोरीज़ हैं उनको वो संजोना चाहते थे। With his garden outside the window and his class in front of him. और क्या था उस कमरे के जो with his garden outside the window, जो वो कमरा था जिसमें वो बच्चों को पढ़ाते थे, उसके बाहर क्या था, उनका एक गार्डन था, and his class in front of him, और उनकी जो क्लास थी वो उसके सामने पे थी। Just like that only the desk and benches had been worn smooth. अब उस कमरे में कुछ नहीं बदला था, केवल क्या बदला था, ओनली द डेस्क, जो उसकी क्लासरूम की मेज़ थी, मेज़ें थी और जो उसके बेंचेस थे जिसमें बच्चे बैठते थे, हैड बीन वॉर्न स्मूथ, वो क्या हो गए थे, थोड़ा सा स्मूथ हो गए थे, थोड़ा थोड़ा क्या हो गए थे, चिकने हो गए थे, क्योंकि उसमें जो बच्चे बैठते थे अपने बैग्स रखते थे मेज़ में, तो उससे क्या हो गए थे, कुर्स जो वो बैठ बेंचेस थी और जो वो स्टूल्स थे वो क्या हो गए थे, चिकने हो गए थे, थोड़ा स्मूथ हो गए थे। The walnut tree in the garden were taller, walnut tree का मतलब जो अखरोट का पेड़ था उस गार्डन में, इन द उस गार्डन में वर टॉलर, वो क्या हो गया था, थोड़ा सा और लंबा हो गया था। And the hop vine that he had planted himself twisted about the window to the roof, और जो हॉप वाइन की बेल थी उस गार्डन में वो भी क्या हो गई थी, वो ट्विंटेड मतलब लिपट कर, लिपट ट्विंट का मतलब होता है लिपटना, लिपट लिपट करके चीज़ों को आगे जाना। तो वो जो हॉप वाइन की बेल थी, वो भी क्या हो गई थी? लिपट करके आगे बढ़ गई थी। किस पे लिपट करके आगे बढ़ गई थी? विंडो से, खिड़की से लिपट करके कहाँ पहुँच गई थी? छत पर पहुँच गई थी। How it must have broken his heart to leave it all. तो निश्चित तौर पे how it was, it must have broken his heart to leave it all, ये सब छोड़ने में उनका दिल कितना दुख रहा होगा, कितना टूट रहा होगा। निश्चित तौर पे उनकी चालीस साल की मेमोरीज थी और ये जो मेमोरीज थी उनको छोड़ना उनके लिए कितना मुश्किल था, उस जगह को छोड़ना कितना मुश्किल था जहाँ पर उन्होंने इतने साल बिताए। तो वो उन सब चीज़ों को याद कर रहे हैं। पुअर मैन, पुअर मैन कहा गया फिर एम हैमल को, क्योंकि यहाँ पर उनकी स्थिति थोड़ा सा दयनीय है, क्योंकि वो यहाँ से जा रहे हैं और वो थोड़ा इमोशनल है। To hear his sister moving about in the room above, और फिर उनको क्या सुनाई देता है? सुनाई देता है कि उनकी सिस्टर जो है ऊपर कुछ हलचल कर रही है कमरे में, जहाँ पर, क्योंकि नीचे क्लासरूम रहा होगा और उसके ऊपर उनके रेजिडेंस रहा होगा जहाँ पर वो रहते रहे होंगे, तो उनकी सिस्टर भी उनके साथ में रहती रही होगी। तो वो उनकी सिस्टर क्या कर रही है, उनको कुछ, अ, कमरे के ऊपर कुछ मूवमेंट की आवाज़ सुनाई देती है। पैकिंग देयर ट्रंक्स, और वो, अ, ये जो आवाज़ थी वो किस चीज़ की थी कि उनकी जो बहन थी वो अपने जो बक्से थे उनमें क्या कर रहे थे, अपनी पैकिंग कर रहे थे, अपने सामान की पैकिंग कर रहे थे। For they must leave the country next day, क्योंकि उनको अगले दिन क्या करना था, देश को छोड़ना था, इसलिए उनकी बहन वो अपनी सारी पैकिंग कर रही थी। तो ये काफ़ी उनके लिए थोड़ा सा पेनफुल मूवमेंट था। But he had the courage to hear every lesson to the very last, लेकिन उसके बावजूद भी उनके अंदर साहस था कि वो प्रत्येक जो अध्याय है उसको लास्ट तक क्या करें, उसको सुने और पढ़ें। आफ्टर द राइटिंग, राइटिंग के बाद, लिखने के बाद, we had a lesson in history. अब हमारा जो नंबर था वो किसका था, इतिहास का नंबर था। हमने ग्रामर पढ़ ली थी, उसके बाद राइटिंग का लेसन हो गया था। अब हमारा जो नेक्स्ट लेसन था वो किसका था, इतिहास का था, हिस्ट्री का था। And then the babies chanted in their ba bi bo boo down there at the back of the room and Hauser had put on his spectacles and holding his primer book both hands. अब देखिए, and then the babies chanted, जो बेबीज थे, जो बच्चे थे, वो क्या कर रहे थे, चैंटेड कर रहे थे। चैंटेड का मतलब गाना हो सकता है ऊँचे स्वर में, जब आप क्या करते हैं, बोलते हैं, दोहराते हैं चीज़ों को, तो उसको बोलते हैं चांट करना, ठीक है। तो जो बच्चे थे वो चैंट कर रहे थे, मतलब ऊँची आवाज़ में दोहरा रहे थे, रिपीट कर रहे थे। किसको रिपीट कर रहे थे, बा बी बी बो बू को कर रहे थे। और ये सब कहाँ हो रहा था, down there at the back of the room, उस कमरे के पीछे वाले कमरे में। Old Hauser had put on his spectacles, spectacles जिसको आप स्पेक्टिकल्स भी कह सकते हैं, and holding his primer in both hands. और क्या कर रहे थे, मिस्टर जो हॉसर थे पुट ऑन his spectacles जो उसके, उनके जो चश्मे थे होल्डिंग उनको पकड़ा हुआ था उन्होंने his Primer in both hands और उस, उनके हाथ में क्या था, एक प्रीमियर बुक थी। प्रीमियर का मतलब होता है ऐसी किताब जिसमें किसी भी चीज़ के शुरुआती बिगनिंग का ज्ञान, जैसे वर्णमाला होती है अ ए बी सी डी की जो किताबें होती हैं, उसको प्रीमियर बुक कह सकते हैं, जिसमें बेसिक नॉलेज दिया गया होता है किसी भी सब्जेक्ट का, उसको, उस सब्जेक्ट का हम प्रीमियर बुक कह सकते हैं। तो जो उनकी स्पेक्टिकल्स थे, वो उन्होंने कहाँ पर रखे थे? अपनी जो प्रीमियर बुक थी उसके ऊपर रखे थे इन बोथ हैंड्स और वो जो किताब थी उनके दोनों हाथों पर थी। Spelled the letters with them और वो क्या कर रहे थे? उनके जो अक्षर थे, जो उनके लेटर्स थे, उनको क्या कर रहे थे? पढ़ रहे थे। You could see that he too was crying his voice trembled with the emotions you could see आप देख सकते थे that he to कि वो भी मिस्टर होसर भी वॉज़ क्राइंग रो रहे थे। His voice trembled उनका जो वॉइस थी, वो क्या कर रही थी? ट्रम्बल कर रही थी। ट्रम्बल करने का मतलब क्या हुआ? बुदबुदाना, ठीक है मतलब आवाज़ का कम कपाना उनकी आवाज़ भी क्या हो रही थोड़ा कम कपा रही थी, बुदबुदा रही थी, क्योंकि उनके अंदर भी क्या था? विद इमोशंस वो भी क्या हो गए थे? थोड़ा इमोशनल हो गए थे, क्योंकि उनको भी लग रहा था कि अब क्या है, ये जो एम हेमल है, ये भी यहाँ से जाने वाले हैं और यहाँ पर जो फ्रेंच लेसन है, उसका अंतिम दिन है, इसके बाद यहाँ पर जर्मन आ जाएँगे और उनका कब्जा हो जाएगा और वो अपने ढंग से सिस्टम को चलाएँगे। इसलिए वो उस अंतिम दिन में काफ़ी भावुक हो रहे थे, इसलिए उनकी आवाज़ भी क्या हो रही थी, काँप रही थी। And it was so funny to hear him और यहाँ पर क्या था, जो आज का दिन था वो क्या था, थोड़ा सा रिमार्केबल था। यहाँ पर फनी का मतलब क्या होगा रिमार्केबल से कह सकते हैं हम। चिरस्मरणीय मतलब वो चीज़ जो लंबे समय तक याद रहे। ठीक है तो यहाँ पर इट वॉज़ सो फनी ये बहुत ज़्यादा क्या था मेमोरेबल था, लंबे समय तक याद रखने वाली चीज़ थी, ठीक है। Hear him that we all wanted to laugh and cry इसलिए थी क्योंकि उस दिन हम क्या कर रहे थे, हमको हँसी भी आ रही थी और रोना भी आ रहा था। हँसी इसलिए आ रही थी कि हमें अपनी कुछ पुरानी यादें ताज़ा हो रही थी और जो हमने अच्छे मूवमेंट वहाँ पे गुजारे थे उनको हम याद करके हंस रहे थे और रोना भी आ रहा था कि ये आज हमारा इस स्कूल में अंतिम दिन है। तो दोनों मिक्स यहाँ पर फीलिंग्स थी उनके अंदर। How well I remember it that last lesson और अब मैं इसको किस लास्ट लेसन को कितने अच्छी तरीके से याद रख पाऊँगा, क्योंकि ये इसके साथ मेरी अब जो यादें हैं वो लंबे समय तक मेरे साथ जुड़ी रहेंगी। All at once that church clock struck twelve at once जब अचानक क्या हुआ, चर्च की जो क्लॉक है, चर्च की जो घंटी है उसने बजाया बारह, तो जो चर्च की घंटी है उसने क्या बजाया, बारह बजाया। Then the Angelus, Angelus का मतलब होता है आपका bell of the prayer for the Catholics, जो प्रेयर होती है कैथोलिक्स की। आपने सुना होगा कि जो क्रिश्चियनिटी उनमें प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक दो तरह के उनके संप्रदाय होते हैं। तो यहाँ पर जो कैथोलिक लोग होते हैं उनके जो घंटी होती है चर्च की, उसकी वो उसके बजने की आवाज़ आई। एट द सेम मोमेंट, और उसी समय the trumpets of the Persians, जो ट्रम्पेट्स का मतलब जो बिगुल होता है किसका, पर्शिया के आर्मी का, वो बजना शुरू हो गया था। रिटर्निंग फ्रॉम द ड्रिल, इसका से ये पता चल गया था कि वो जो पर्शियन आर्मी है वो अपने ड्रिल से वापस आ रही है।
Sounded under our windows और उसकी जो आवाज़ थी, उनके जो ट्रम्पेट्स थे, उनके जो बिगुल थे, उनके बजने की आवाज़ हमारी खिड़की के नीचे आसानी से सुनी जा सकती थी। M Hamel stood up M Hamel खड़े उठे वेरी पेल उनका जो मुँह था बहुत पीला पड़ गया था मतलब बहुत भावुक हो गए थे, बहुत इमोशनल हो गए थे, उनका मुँह जिसको कहते हैं मुँह उतर जाना। इन हिज चेयर वो अपनी कुर्सी से उठे। I never saw him look so tall और मैंने उनको इतना लंबा कभी नहीं देखा। अब यहाँ पर लंबे का मतलब एबनॉर्मल से है मतलब एबनॉर्मल मतलब जब आप थोड़ा सा अनईजी फील करते हैं तो इतना सा अनी, इतना अनईजी और इतना सा उनमें हतोत्साहित उनको हमने कभी नहीं देखा था जितना आज हम उनको देख रहे थे। माय फ्रेंड्स मेरे दोस्तों, ये कौन कह रहा है? मिस्टर एम हेमल कह रहे हैं सेड ही उन्होंने कहा आई आई मैं मैं मतलब फिर उनकी आवाज़ भी काँप रही है, बुदबुदा रहे हैं वो। बट समथिंग चोक्ड हिम कोई चीज़ उन्हें रोक देती है मतलब उनका गला रूंध जाता है, उनकी आवाज़ क्या हो जाती है? चोक हो जाती है। Him he could not go on और वो आगे अपनी बात को नहीं बोल पाते हैं। Then he turn to the black board फिर जब वो बोल नहीं पाते हैं तो किसकी तरफ़ मुड़ते हैं? ब्लैक बोर्ड की तरफ़ जाते हैं। Took a piece of chalk और एक चौक का टुकड़ा लेते हैं and bearing on with all the his might और जितना भी वो साहस कर, जितना उन्होंने सहन कर सकते हैं मतलब जितना वो अपना पूरा साहस को इकट्ठा करने के बाद he wrote a large as he could और वो बड़े बड़े अक्षरों में लिखते हैं, जितने बड़े अक्षरों में वो लिख सकते थे ब्लैक बोर्ड पे, और क्या लिखते हैं? Vive sorry vive la France vive la France का मतलब लॉन्ग लिव फ्रांस ठीक है तो यहाँ पर हे फ्रांस तुम्हारी उम्र लंबी हो मतलब तुम एक देश के रूप में लंबे समय तक जाने जाओ, ऐसा वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि फ्रांस पर अब किसका कब्जा हो गया है? फ्रांस पर अब कब्जा हो गया है जर्मनी का, इसलिए वो कह रहे हैं वाइव ला फ्रांस मतलब हे फ्रांस तुम्हारी उम्र लंबी हो एक देश के रूप में, तुम एक देश के रूप में लंबे समय तक जाने जाओ, ये हर देशवासी की कामना होती है। तो उसी तरह से एम हेमल भी कह रहे हैं। Then he stopped, फिर वो रुके, and learned leaned his head against the wall, फिर वो क्या करते हैं, रुकते हैं और थोड़ा झुकते हैं, किसकी तरफ, अपने सर को झुकाते हैं, किसकी तरफ झुकाते हैं, दीवार की तरफ झुकाते हैं। एंड विदाउट ए वर्ड, और बिना शब्द कहे, ही मेड ए जेस्चर, और वो क्या बढ़ते हैं, एक भावभंगिमा बनाते हैं। जेस्चर का मतलब भावभंगिमा, वो अपनी एक भावभंगिमा बनाते हैं जिसके माध्यम से वो क्या कहना चाहते हैं, to us with his hand, और अपने हाथों से हमें कुछ कहना चाहते हैं उस भावभंगिमा के माध्यम से, और कहना चाहते हैं स्कूल इज़ डिसमिस्ड, स्कूल को अब समाप्त किया जाता है, बंद किया जाता है, यू मे गो, अब आप तुम जा सकते हो। तो ये सब वो कहना चाहते हैं। यहाँ पर ये चैप्टर ख़त्म होता है और I think you will understand this chapter very well. Thank you very much.